हेलो एवरीवन, तो कौन कौन इस मौसम में भिंडी खा करके बोर हो चुका है? ट्राई करिए भिंडी बनाने का ये बिल्कुल ही नया तरीका और एज़ यूजुअल ये बहुत ही आसान है इसको बनाना। I am sure कि जब आप इसे एक बार बनाएंगे तो आपको ये बेहद पसंद आएगी। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे बिल्कुल नए तरीके से भिंडी बनाना। तो सबसे पहले 250 ग्राम भिंडी को अच्छे से धो करके सुखा लेंगे। किसी भी कपड़े पे धो करके फैला लीजिए और उसको अच्छे से पोंछ दीजिए और थोड़ी देर खुला छोड़ दीजिए ताकि वो सूख जाए। भिंडी खरीदते समय हमेशा ये ध्यान रखिए कि भिंडी जो है एक मीडियम साइज़ की होनी चाहिए, दिखने में उसका अच्छा सा ग्रीन कलर होना चाहिए। भिंडी ना बहुत ज़्यादा बड़ी होनी चाहिए ना छोटी होनी चाहिए। भिंडी टेढ़ी मेढ़ी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए और उसमें कोई छेद नहीं होना चाहिए। ऐसी भिंडी बहुत ही टेस्टी होती है। और भिंडी ताज़ी है या नहीं इसको चेक करने के लिए भिंडी की नोक को ऐसे थोड़ा सा तोड़ के देखेंगे। अगर वो भिंडी फ्रेश होगी तो तुरंत टूट जाएगी, नहीं तो वो नहीं टूटेगी। तो चलिए अब चलते हैं रेसिपी की ओर। तो रेसिपी बनाने के लिए एक एक भिंडी को लेंगे और हाथ से इस तरह से हम थोड़ा सा रब करेंगे। ऐसा करने से भिंडी के अंदर जितनी भी बीज है वो अपनी जगह छोड़ देगा और उसे निकालना बहुत आसान हो जाएगा। अब चाकू से हम एक चीरा लगाएंगे और भिंडी के अंदर का जितना बीज और लंबी वाली जो रेशा होती है उसको निकाल लेंगे। इसी तरह से हम सारी भिंडी को कर लेंगे। तो भिंडी के ऊपर का और नीचे का हिस्सा काट करके हटा दीजिए और बीज से उसके सारे बीज निकाल लीजिए। इन बीजों को हमें फेंकना नहीं है, ये भी बहुत टेस्टी बनती हैं। तो जो रेसिपी मैं बनाने वाली हूँ उसमें इन बीजों का हम इस्तेमाल करेंगे। ये बिल्कुल ही सॉफ्ट बीज है तो इससे रेसिपी हमारी और टेस्टी बनेगी। तो ये देखिए बीज मैंने अलग कर लिए हैं। इसमें हम डालेंगे दो बड़े साइज़ के प्याज, साथ में हम डालेंगे आठ दस कलियाँ लहसुन की चॉप की हुई, छोटा सा टुकड़ा अदरक का बारीक कटा हुआ और डालेंगे सात से आठ हरी मिर्चें बारीक कटी हुई। सभी चीज़ हमें बिल्कुल बारीक बारीक काट लेनी है। अगर आप चाहें तो इन सारी चीज़ों को किसी चॉपर में डाल करके अच्छे से चॉप कर सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हरा धनिया। साथ ही हम इसमें डालेंगे एक चौथाई टीस्पून कलौंजी, इसको मंगरेला भी बोलते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चौथाई टीस्पून अजवाइन, नमक डालेंगे टेस्ट के हिसाब से, वन फोर टी स्पून हल्दी डाल देंगे और साथ में जाएगा इसमें एक सीक्रेट मसाला, वो है अचार का मसाला। आपके घर में कोई सा भी अचार हो उसका थोड़ा सा आधा चम्मच मसाला जो होता है वो आप इसमें डाल दीजिए, उससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो बस इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिला देंगे और एक साइड रख देंगे। अब हम गैस पे रखेंगे अपना पैन, उसमें डालेंगे एक छोटा सा चम्मच तेल का। ज़्यादा तेल यहाँ पे हमें नहीं डालना है, थोड़ा सा डालना है बस। उसमें डालेंगे दो चुटकी ज़ीरा, ताकि जो तेल का कच्चापन है वो दूर हो जाए। अच्छे से ज़ीरा थोड़ा सा क्रैकल होगा तो उसमें डाल देंगे एक चौथाई हींग। तो हल्का सा थोड़ा सा सौते करेंगे इसको। उसके बाद जो ये प्याज वाला मसाला है वो हम इसमें डाल देंगे।
और इसको थोड़ा सा कैरेमलाइज होने तक पकाएंगे। तो यहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस पाँच मिनट तक धीमी आंच पे हमें प्याज को अच्छे से चलाते हुए पकाना है, ताकि जितने भी मसाले हमने यूज़ किए हैं जब वो हम भिंडी में भरेंगे तो बहुत आसानी से भर जाएगी। तो प्याज हल्का सा कैरेमलाइज होना शुरू हो गई है, यानी प्याज थोड़ी सॉफ्ट हो गई है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इस मिक्सचर को हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो भिंडी और मसाला दोनों तैयार है। चलिए अब इसको हम फिल करते हैं भिंडी के अंदर। तो थोड़ा-थोड़ा मसाला लेकर के सभी भिंडी में हम भर लेंगे। इस काम को करने के लिए हमें अपने हाथ यूज़ करने पड़ेंगे, क्योंकि चम्मच से ये नहीं भर सकता है। तो हाथ से अच्छे से दबा दबा के जितना मैक्सिमम मसाला भर सकता है उतना मसाला हम भिंडी में भर देंगे। सारी भिंडी बिल्कुल रेडी हो गई है। अब चलिए हम गैस पे पैन रखेंगे, उसमें डालेंगे दो टेबल स्पून ऑयल और पाँच छः दाने ज़ीरा का डाल देंगे ताकि तेल का कच्चापन दूर हो जाए। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो सभी भिंडी को हम इस तेल में रख देंगे धीरे से और गैस बिल्कुल धीमी कर देना है। तो इसको पकने देते हैं बिल्कुल धीमी आंच पे। इसको हम ढक्कन लगा देंगे और दो से तीन मिनट तक इसे धीमी आंच पे पकने देंगे। दो से तीन मिनट बाद खोल करके देखिए भिंडी जो है बहुत ही सॉफ्ट है, तो गलना ये शुरू हो गई है और ये फिफ्टी परसेंट कुक हो चुकी है। अब इसका हम साइड चेंज कर देंगे, यानी कि ये दूसरी साइड से भी पक जाए। तो बस दूसरी साइड चेंज करके हम इसको ढक देंगे और दो तीन मिनट हम इसे और पकाएंगे। तो फ्रेंड्स, मज़ेदार जायकेदार भिंडी तैयार है। इसको आप रोटी से खाइए या दाल चावल से खाइए, मेरी गारंटी है कि ये रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। वीडियो आपको कैसी लगी है कमेंट में बताइएगा और रेसिपी अगर ट्राई करिएगा तो कमेंट में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। चैनल पे अगर न्यू है तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। Thank you for watching.